हेलो फ्रेंज मेरा नाम एड़केट अमीद पांडे हाइकोट और आज तो मतलब मज़ा ही आ गया होगा उमीद है सबका पेपर अच्छा हुआ हुआ हो आई पीसी से दस कोश्चिन वह भी सीधा सीधा बियरेट से यार इसी लेके ताहूं बार-बार आप सबसे कि आई पीसी कुए बियरेट से सीधा सीधा दस कोश्चिन आई पीसी में जिसने भी आई पीसी को तैयार किया होगा बैरेट से उसकी तो बल्ले बल्ले है मुझे पता है मुझे थोड़ा लेट हो गया बाकि सबसे कट अब बराने में लेकिन क्या है पेपर अनलाइस करना पड़ता है बि यह देखते हैं कटफ क्या है इस बार का जो पहले पेपर समझे कि इस बार पेपर आया कैसे था इस बार देखिए पहले बार ऐसे वह लोगा आप लोगे ने सही किया होगा तो पिछली बार के पेक्चा में और इंग्लिस जो थी फिर फिर इंग्लिस थोड़ा टफ थी पिछली बार से अगर लागविश की बात पर हिंदी तो इसी था पर इंडिस थी थोड़ा सा टफ था है कोस्टंस देखे तो इस इस बार कोई भी सेटर जो था ना उन्टेचबल नहीं था हर जगह से पूसको से भी तीन ले लिया था फॉक्स एक से फिर उसके बाद से सेक्शुल हरास्मेंट का भी एक कोश्चन ले लिया था तो इस बार पूरा का पूरा डायमेंसिन कभर किया है पीपर ने तो इस बार जो है यह नहीं था कि किसी का भी अगर सिर्फ एक-दो सब्जेक्ट अच्छा हो लेकिन यह है फिर भी major action ने अच्छा का सा IPC, CRPC और evidence ने अच्छा का सा area कभर कर लिया 24 कोशिन कभर कर लिया major action तो और यह तो बिना तयार की कोई जाता नहीं है तो मिरे को उमीद है कि हमारे जितने भी students है और आप लोग ने भी अच्छी तयारी की होगी तो इस हिसाब से मैं आपको सार अच्छा करना पड़ता है आपको बताता हूं या फिर आप वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं हमें बुरा लगता है कि मतलब अलतु फालतु चीजों को लोग accept करते हैं और एक अच्छी चीज़ को भी appreciate नहीं करते हैं तो मेरा request है अगर possible हो तो आप appreciate करे अच्छी से भी पाच कोश्चन आये थे टीपीए से तीन कोश्चन आ गये थे लिमुटेशन से आ गये थे तो इस हिसाफ से अगर देखे हैं तो पीपर का जो सेनेरियो देखें हां इसमें सबसे बड़ी प्रब्लम इस बार यह हो गई है कि 2019 में सीट जो थी वह 177 सीट थी लेकिन इस बार सीट भी कम हो गई है इस बार 120 सीट हो गई है तो सतर सीट का तो आपको ऐसे नुकसान हो गया सतर के असी सीट सम लिजें 77 सीट का और करिडिट guarantee भी पिछली बार से बढ़ गया है तो आपके दिल में थोड़ा से बुरा लग सकता है फर कटыв पिछली बार से तो नहीं जाएगी पिछली बार से नीचे तो नहीं जाएगी कट मेरे हिसाब से अगर सेफ स्कोर शोचा जाए तो 62 टू 65 जिसके आ रहे है ना वह सेफ स्कोर में है जन्नल में मतलब 62 से प्लस ही होना चाहिए कम सकम दो तीन नंबर तो बढ़ जागा क्योंकि देखिए डायेक कोशन से बेरेक्ट के तो उस हिसाब से जिसने अर्जादा तर जुडिश्य की प्रेपिरिशन करने वाले बेरेक्ट तो पुरा पी ही जाते हैं तो इसलिए बेरेक्ट से सीदह सिधर कोशन आया है उन्होंने दाग्या जवाब इंगलिस ही ठोड़ा रोग सकती है और जिस मे आना चाहिए cut-up और OBC का करीब 56-57 पर cut-up रहेगा इस बार उमीद है कि यही cut-up रहेगा क्योंकि पूरा paper analyze किया है मैंने question की answer की भी बहुत जल्दी publish कर दी जाएगी team लगी हुई है तो almost हो ही चुका है जल्दी ही जाएगा तो आप मान के चलिए कि आपके selection हो जाएगे अब पिछली बार start गया था तो पिछली बार जो 60 गया था नो आप यह मत सुची कि 60 था पिछली बार 95 numbers पे गया थे क्योंकि पांच question जो थे ने repeat कर दिये गये थे निकाल दिये गये थे पिछली बार तो 95 में 60 number cut up था ठीक है और इस बार 100 आवगा अगर इस बार भी कुछ questions को निकाला जाता है तो अलग बात है अगर नहीं तो फिर 62 इनफ है ठीक है seats कम है बट 62 cut up इनफ है क्योंकि यह 100 में और पिछली बार 95 पे cut up बनी थे ठीक है तो 62 cut up मानके चलिए general का और OBC का मानके चलिए 56 57 स्ट का 45 मानके चलिए और स्ट का 42 या 43 मानके चलिए ठीक है आप सब को all the best है I hope कि cut up और डाउन जाए और आप सब का selection हो जाए ठीक है मिलते हैं फिर आगे नमस्कार